हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों आज हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पर बात करेंगे कि Wall Mixer और DIVERTER में क्या डिफरेंस होता है, इन दोनों bathroom फिटिंग में से कौन सा बेहतर है, हमें bathroom में क्या लगाना चाहिए। क्योंकि दोस्तों अगर आप एक मॉडर्न bathroom बनाने की सोच रहे हो तो बिना Wall Mixer और DIVERTER के ये पॉसिबल नहीं है। Wall Mixer और DIVERTER दोनों ही फॉसेट्स आपके शॉवर एरिया की प्रीमियम bathroom फिटिंग्स हैं। दोनों ही फिटिंग इंडियन मॉडर्न bathroom में बहुत ही पॉपुलर चॉइस है। तो आपके लिए क्या बेहतर है आज इसके बारे में डिटेल में समझेंगे, तो ध्यान से देखना और वीडियो को पूरा देखना ताकि आप एक अच्छा डिसीजन ले पाओ। तो चलिए जल्दी से देख लेते हैं कि आज की इस वीडियो में हम कौन-कौन सी चीजों को कवर करेंगे। तो सबसे पहले तो हम समझेंगे कि Wall Mixer और DIVERTER है क्या, हम इसके बारे में समझेंगे। सेकंड, हम इन दोनों के टाइप्स देखेंगे कि Wall Mixer और DIVERTER कितने तरह के होते हैं और उनके क्या यूज होते हैं। थर्ड, हम देखेंगे कि कौन सा बेहतर है, Wall Mixer या फिर DIVERTER, किसे लगाना बेस्ट रहेगा। नेक्स्ट, हम पांच फैक्टर के साथ इन दोनों को कंपेयर करेंगे ताकि आप डिसाइड कर पाओ कि आपके लिए कौन सा बेहतर है। नेक्स्ट, हम इन दोनों की कॉस्ट की बात करेंगे और लास्ट में हम कंक्लूजन करेंगे कि आपको किसके साथ जाना चाहिए। और फ्रेंड्स, नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने कुछ बेस्ट Wall Mixer और DIVERTER के लिंक प्रोवाइड किए हैं, आप इन लिंक पर क्लिक करके चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको Wall Mixer और DIVERTER के डिफरेंस के बारे में समझा देता हूं कि आखिर Wall Mixer और DIVERTER है क्या, इनका क्या काम है। किसी भी bathroom में प्लम्बिंग का काम कराने से पहले ही आपको यह डिसाइड करना होता है कि आपको क्या लगाना है, Wall Mixer या फिर DIVERTER, क्योंकि इसी के बेस पर आपके bathroom की प्लम्बिंग पाइप की फिटिंग की जाती है। अगर सबसे पहले मैं Wall Mixer की बात करूं तो Wall Mixer एक ट्रेडिशनल bathroom फिटिंग है। यह एक प्रकार का टैप या नली है जो गर्म और ठंडे पानी को मिक्स करके उनके फ्लो को कंट्रोल करने का काम करता है। यह एक सिंगल ही यूनिट एक्सटर्नली दीवार पर फिट की जाती है, जिस एक ही यूनिट से आप पानी को ऑन ऑफ और गर्म और ठंडा कर सकते हो। वहीं DIVERTER भी एक प्रकार का टैप या नली है। यह एक मॉडर्न कंसील्ड bathroom फिटिंग है जो bathroom और शॉवर एरिया की दीवारों के अंदर फिट कर दी जाती है और इसका सिर्फ एक लीवर स्पाउट ओवरहेड शॉवर जिससे यह कनेक्ट होती है, बस सिर्फ वही बाहर दिखता है। DIVERTER, जैसे कि इसके नाम से ही पता चल रहा है कि DIVERTER का काम भी वाटर को अलग-अलग डिफरेंट फिक्चर्स में डाइवर्ट करना होता है और गर्म और ठंडे पानी को मिक्स करना होता है। DIVERTER पानी के फ्लो को shower head, faucet, water tap और टब स्पाउट फिक्चर में डाइवर्ट करने का काम करता है। यह बहुत ही कॉम्पैक्ट और स्पेस इफिशिएंट दिखता है Wall Mixer की तुलना में। तो I hope कि अब आपको इन दोनों में डिफरेंस समझ आ गया होगा। दोनों ही नल के प्रकार हैं, दोनों का ही काम गर्म और ठंडे पानी को मिक्स करना होता है। बस DIVERTER में आप पानी को बहुत जगह डाइवर्ट कर सकते हो उनके टाइप के बेस पर। bathroom में इन्हें लगाने का सबसे बेस्ट रीजन ये है कि ये आपके bathroom की ब्यूटी को और बढ़ाकर आपके bathroom को एकदम लग्जरियस और मॉडर्न लुक दे देते हैं।
अब अगर इन दोनों के टाइप्स की बात करें तो दोनों में ही बहुत से मॉडल्स आते हैं। जैसे Wall Mixer मेनली दो तरह के आते हैं, पहला है two in one wall mixture और दूसरा है three in one wall mixture. Two in wall mixture में हॉट एंड कोल्ड वाटर को मिक्स करने की सुविधा होती है और इसे ओवरहेड शॉवर से भी कनेक्ट किया जाता है। वहीं दूसरी ओर three in one wall mixture में एक फैसिलिटी और बढ़ जाती है। Three in one wall mixture में हॉट एंड कोल्ड वाटर को मिक्स करने की सुविधा तो होती ही है, साथ ही साथ इसे ओवरहेड शॉवर और हैंड शॉवर के साथ भी कनेक्ट किया जाता है। यहां पर आपको हैंड शॉवर की सुविधा अलग से मिल जाती है। तो पहला पॉइंट तो आप ये नोट कर लो कि अगर आप Wall Mixer लगा रहे हैं और आपको हैंड शॉवर भी चाहिए तो आप three in one wall mixture लगाएंगे, नहीं तो two in one wall mixture. अब अगर DIVERTER के टाइप की बात करें तो DIVERTER भी कई तरह के आते हैं, जैसे single lever diverter kit, single lever three inlet diverter kit, two way diverter, three way diverter, four way diverter, five way diverter kit और सिक्स वे DIVERTER किट। चलिए इन्हें डिटेल में समझते हैं। पहला है सिंगल लीवर DIVERTER किट। जैसा कि आप इमेज में देख रहे हो, सिंगल लीवर DIVERTER किट में एक पीस Concealed Body Diverter और एक पीस एक्सपोज्ड बॉडी किट होती है, जिसमें कवर प्लेट, नोब और एक लीवर होता है। इसमें राइट हैंड साइड में कोल्ड वाटर इनलेट और लेफ्ट हैंड साइड में हॉट वाटर इनलेट होता है। टॉप में शॉवर आउटलेट और बॉटम में स्पाउट आउटलेट होता है। नोब का प्रयोग शॉवर को यूज करने के लिए किया जाता है और लीवर का प्रयोग हॉट एंड कोल्ड वाटर को मिक्स करने और स्पाउट को ऑन ऑफ करने के लिए किया जाता है, जो कि एक्सपोज्ड पार्ट का हिस्सा है और DIVERTER कंसील्ड पार्ट है। इसी तरह बाकी के two way diverter, three way diverter, four way diverter, five way, six way और single lever three inlet diverter में नंबर ऑफ आउटलेट ज्यादा कर दिए जाते हैं, ताकि इन्हें फ्रेश कॉर्पोरेशन के पानी के लिए, मोटर के पानी के लिए और वाटर जेट के लिए यूज किया जा सके ज्यादा आउटलेट कनेक्शन के द्वारा। यानी कि समझने वाली बात यह है कि आपको अपने bathroom में जितने ज्यादा वाटर जेट का यूज करना होगा, DIVERTER का सिलेक्शन उसी के हिसाब से करना होगा। चलिए अब हम इन दोनों को कंपेयर करके देख लेते हैं ताकि आप ये डिसाइड कर पाओ कि आपके लिए क्या बेहतर है, Wall Mixer या फिर DIVERTER. जिसमें पहला फैक्टर है लुक एंड स्टाइल। पहली बात तो Wall Mixer में आपको बहुत से तरह के स्टाइल्स और डिजाइन मिल जाएंगे, पर DIVERTER के क्योंकि ज्यादा एलिमेंट्स दीवार के अंदर छिप जाते हैं और बाहर सिर्फ फ्लेंज और हैंडल दिखता है, तो इसमें आपको लिमिटेड डिजाइन और स्टाइल्स ही मिल पाते हैं। पर इसका मतलब ये नहीं है कि इसकी लुक अच्छी नहीं होती, बल्कि इसकी लुक तो Wall Mixer से भी अच्छी लगती है। ये आपको बहुत ही मॉडर्न लुक देता है और Wall Mixer एक ट्रेडिशनल लुक। कहने का मतलब यह है कि अगर आपको एक ट्रेडिशनल लुक चाहिए तो आप Wall Mixer के साथ जा सकते हैं और एक मॉडर्न लुक के लिए DIVERTER के साथ। तो अगर लुक्स और अपीयरेंस के मामले में देखा जाए तो साफ तौर पर DIVERTER ही Wall Mixer से आगे है। सेकंड हम बात करते हैं स्पेस सेविंग के आधार पर। तो Wall Mixer क्योंकि एक एक्सटर्नल bathroom फिटिंग है और हॉट एंड कोल्ड वाटर को कंट्रोल करने के लिए इसके सेपरेट हैंडल्स होते हैं, इसीलिए Wall Mixer को एक ज्यादा स्पेस की रिक्वायरमेंट होती है DIVERTER के मुकाबले। वहीं DIVERTER क्योंकि एक कंसील्ड कॉम्पैक्ट एलिमेंट है जो शॉवर वॉल एरिया के अंदर ही छिप जाता है, इसका सिर्फ एक फ्लेंज, एक हैंडल और छोटा सा नॉब ही विजिबल होता है, तो इसमें स्पेस की कम रिक्वायरमेंट होती है।
तो यहां भी साफ तौर पर DIVERTER ही आगे निकल जाता है WallMixer के मुकाबले। थर्ड है सर्विस और मेंटेनेंस। क्योंकि WallMixer एक एक्सटर्नल bathroom फिटिंग है जिसके डैमेज होने के चांस तो बहुत ज्यादा होते हैं, पर इसकी कंप्लीट बॉडी एक्सपोज होने के कारण इसे चेंज करना और रिपेयर करना बहुत आसान होता है। पर DIVERTER में एक पार्ट कंसील्ड होने के कारण इसके डैमेज होने के चांस तो बहुत कम रहते हैं, पर इसके खराब होने पर इसे रिपेयर करना या चेंज करना इतना आसान नहीं होता। इसके लिए दीवार को तोड़कर ही इसे रिपेयर या चेंज किया जा सकता है, जो एक टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस होने के साथ साथ इसमें खर्चा भी ज्यादा होता है। तो रिपेयर और मेंटेनेंस के मामले में साफ तौर पर WallMixer आगे निकल जाता है DIVERTER से। चौथा फैक्टर है नॉइज। WallMixer वाले bathroom में बकेट भरते समय बहुत ज्यादा नॉइज और शोर होता है, जिसका एक ही रीजन है, वो ये कि WallMixer आमतौर पर एक मीटर की हाइट पर लगाया जाता है, पर वहीं DIVERTER वाले bathroom में DIVERTER की हाइट तो सेम होती है, पर स्पाउट को आधा मीटर की हाइट पर लगाया जाता है, जिससे पानी कम हाइट से गिरने पर बकेट भरते समय इसमें आवाज कम होती है। तो इस फैक्टर के बेस पर भी DIVERTER आगे निकल जाता है WallMixer से। पांचवा और इंपॉर्टेंट फैक्टर है प्राइस का। अगर आप एक WallMixer लेते हो तो इसकी कॉस्ट दो हजार रुपए से स्टार्ट हो जाती है, जो बाईस सौ, पच्चीस सौ, अट्ठाईस सौ, तीन हजार और पैंतीस सौ रुपए तक जाती है। मीन्स जितने अच्छे ब्रांड के साथ आप जाओगे ये आपको उतनी ही रेंज में मिल जाएगा। कंप्लीट WallMixer पर DIVERTER की कंप्लीट कॉस्ट पैंतालीस सौ से छह हजार रुपए तक पड़ती है। इसमें भी आपको स्पाउट अलग से लेना पड़ता है, जिसकी कॉस्ट हजार से पंद्रह सौ रुपए तक पड़ती है। तो प्राइस के मामले में नो डाउट WallMixer ही आ गया DIVERTER से। अब अगर कंक्लूजन की बात करें तो आपको WallMixer लगाना चाहिए या DIVERTER, अल्टीमेटली ये डिपेंड करता है आपके bathroom में types of shower and bath setup पर। और सबसे मेन है आपका बजट। अपने बजट को ध्यान में रखकर ही दोनों की सिलेक्शन करें। पर अगर आप अपने bathroom की एक बहुत ही स्टाइलिश, मॉडर्न और रॉयल लुक चाहते हैं तो फिर आपके लिए DIVERTER ही सबसे बेस्ट है। और वैसे भी WallMixer का काम तो DIVERTER करता ही है। और एक बात, मैटर नहीं करता कि आप WallMixer लगाएंगे या DIVERTER, पर मैं सजेस्ट करूंगा कि आप कुछ भी लें पर ब्रांडेड लें, पेरीवेयर या जैगुआर जैसे ब्रांड का, यह मैटर करता है। और एक बात के DIVERTER को पानी का प्रेशर ज्यादा चाहिए होता है, इसके लिए आपकी पानी की टंकी ऊंची रखी होनी चाहिए। अगर आपके पानी की टंकी छत से दो या तीन फीट की हाइट पर रखी है तो फिर आपको DIVERTER का बेनिफिट नहीं मिल पाएगा। ऐसे में आपका WallMixer लगाना ही बेहतर रहेगा। तो आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूं कि ये जानकारी आप लोगों के लिए यूजफुल रहेगी। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। अगर आप ऐसी ही हाउस कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड वीडियोस देखना पसंद करते हैं तो आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। और अगर आपका कोई डाउट या सजेशन है तो आप नीचे हमें कमेंट कर सकते हैं, आपको हंड्रेड परसेंट रिप्लाई दिया जाएगा। और अगर आपका सजेशन अच्छा लगता है तो मैं उसे पिन कर दूंगा ताकि आपका सजेशन और लोगों के भी काम आ सके। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए जल्द मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों के लिए एक और बेहतरीन जानकारी के साथ। तब तक के लिए विदा लेना चाहूंगा और वीडियो में यहां तक बने रहने के लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद guys. Thanks for watching and have a nice day.